हेलो एवरीवन, आज के लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं क्लास Reptilia के बारे में, जो कि है Gnathostomata की सेकेंड क्लास। इससे पहले हम क्लास एम्फीबिया फिनिश कर चुके हैं। Reptilia यानी क्लास ऑफ रेप्टाइल्स। Reptilia जो शब्द है इसका मतलब होता है वो एनिमल्स जो कि क्रीप करें, क्रॉल करें या रेंग करके चलें, right. So it is class of creepers और क्रॉलर्स, यानी घिसट कर या रेंग कर चलने वाले एनिमल्स की क्लास को हमने नाम दिया क्लास Reptilia. वेल, इस क्लास की स्टडी को नाम दिया जाता है, यानी जिसमें हम सारे रेप्टाइल्स की स्टडी करेंगे, it is called herpetology, right. Well, reptiles में आएंगे कौन कौन? घिसट के या रेंग करके चलने वाले हैं सांप, छिपकलियां, राइट। इसके अलावा we have got turtles, कछुए यानी, यानी टॉर्टल्स, और इसके अलावा क्रोकोडाइल्स, राइट। सो इन सब की भी स्टडीज अलग-अलग होती हैं, जैसे स्टडी ऑफ लिजार्ड्स। कलेक्टिवली तो स्टडी ऑफ रेप्टाइल्स को हमने हर्पेटोलॉजी नाम दे दिया, पर अगर सिर्फ लिजार्ड्स की स्टडी की बात की जाए तो उसे कहा जाता है सोरोलॉजी। इसी तरीके से स्टडी ऑफ स्नेक्स, इसे दो नाम दे सकते हैं, इसे कहा जाता है सर्पेंटोलॉजी और ओफियोलॉजी, राइट। वेल, रेप्टाइल्स का ओरिजिन तो उसी ड्यूरेशन में हो चुका था जब एम्फीबियंस का गोल्डन पीरियड चल रहा था। उनमें कंपटीशन हुआ और जो फिटेस्ट था उससे धीरे-धीरे इवॉल्व होकर के रेप्टाइल्स बन गए। पर ये जो रेप्टाइल्स थे धरती पर बहुत लंबे टाइम तक अकेले यही बने रहे, यानी ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक छोटे पीरियड में ये मिले, कई पीरियड्स जो हमने बताया था लास्ट क्लास में आपको कि जब से हमारा ओरिजिन हुआ, लाइफ का ओरिजिन हुआ, तब से लेकर के अभी तक की ड्यूरेशन को छोटे-छोटे ड्यूरेशंस में बांटा गया।
जिन्हें हमने, अ, बहुत छोटे कई सारे अलग-अलग, अलग-अलग ड्यूरेशंस में, अ, उनको तोड़ा। There were periods, there were epochs, epochs, sorry, there were epochs and there were eras, etcetera etcetera, right. तो एरा सबसे बड़ा ड्यूरेशन होता है जिसके अंदर कई सारे पीरियड्स आते हैं, राइट। तो रेप्टाइल्स न सिर्फ एक सिंगल पीरियड में थे बल्कि कई लंबे पीरियड्स तक, कई पीरियड्स में ये बने रहे, इनका स्वामित्व पूरी धरती पर रहा। इसी वजह से इनका जो गोल्डन पीरियड है, that is not a period actually, that's an era, that was Mesozoic era. एक बहुत लंबे ड्यूरेशन तक सिर्फ रेप्टाइल्स ही रेप्टाइल्स धरती पर थे। So the golden age of reptiles was our Mesozoic era, right? और इन्हीं रेप्टाइल्स से माना जाता है कि बर्ड्स एंड मैमल्स दोनों का ही ओरिजिन हुआ। Is that clear till this part? आगे चलते हैं अबाउट इट्स characteristics. सबसे पहले बारी आती है इनकी हैबिट एंड हैबिटेट की। So talking about their habit first, ये भी फिशेस एंड एम्फीबियंस की तरह ही कोल्ड ब्लडेड या एक्टोथर्मल एनिमल्स हैं। ऐसे याद रख सकते हो कि जब तक बॉडी के ऊपर फर डेवलप नहीं हुई, बाल या पंख से जो एक फर का एक कोट बन जाता है शरीर के ऊपर, जब तक वो डेवलप नहीं हुआ तब तक सभी एनिमल्स एक्टोथर्मल या कोल्ड ब्लडेड थे, यानी बाहर के एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग अपनी बॉडी के टेम्परेचर को ढाल लेते थे और आसानी से उस टेम्परेचर में सर्वाइव कर सकते थे, चाहे ज़्यादा गर्मी हो चाहे ज़्यादा ठंड, they could survive every possible temperature, right. यानी ये वाइड टेम्परेचर में जिंदा रह सकते थे। कौन कौन? फिशेस, एम्फीबियंस एंड रेप्टाइल्स। बात आती है इनकी हैबिटेट की, तो ये पहले ऐसे एनिमल्स थे जो कि एक्चुअली टेरेस्ट्रियल हैबिटेट के अकॉर्डिंग अपने आप को अडेप्ट कर पाए, यानी धरती पर पूरे तरीके से मूव कर पाए। इन्हें रिप्रोडक्शन के लिए भी पानी में वापस नहीं जाना पड़ता था, right. So these were first land और टेरेस्ट्रियल हैबिटेंट्स। और इस अडेप्टेशन के लिए, मतलब इस, अ, तरह की हैबिटेट के लिए खुद को एडजस्ट करने के लिए इन्होंने बहुत सारी अडेप्टेशंस दिखाई, जैसे इनकी बॉडी जो थी उसमें धीरे धीरे चेंजेस होने लगे। सबसे पहली चीज, अगर मैं, अ, Reptilia में एक अच्छा सा एग्जांपल ले लेती हूँ, लेट्स टेक एन एग्जांपल, अ, जिसको ध्यान में रखते हुए हम पूरा पढ़ेंगे। लेट्स टेक क्रोकोडाइल और let's take maybe snake, right. तो इनकी जो बॉडी होती है वो डिवाइडेड होती है चार पार्ट्स में। कौन-कौन से? सर यानी हेड, इनकी गर्दन यानी नेक, धड़ यानी इनका ट्रंक, राइट, और पीछे होती है इनकी पूंछ। तो ये जो टेल थी ये इन्हें डायरेक्शन चेंज करने में मदद करती है। तो ये पहली अडेप्टेशन थी ताकि ये लैंड पर आसानी से चल सके। पानी में होते तो स्ट्रीमलाइन बॉडी से पानी काटने में हेल्प मिलती है, बट यहाँ पर एक मूवेबल टेल है जिससे ये आसानी से बॉडी को अलग-अलग डायरेक्शन में टर्न करा सकते हैं, right. So that was the first adaptation. शुरू करते हैं इनके फिजियोलॉजिकल सिस्टम्स को। सबसे पहला इनका डाइजेशन और लेट्स राइट डाइजेस्टिव सिस्टम। छिपकली या क्रोकोडाइल पे अगर ध्यान दिया हो तो बॉडी के एंड पार्ट में, टर्मिनल पार्ट में उनका माउथ प्रेजेंट होता है। They have got a terminal mouth. मजबूत जबड़े के साथ में मुंह में दांत होते हैं। कैसे दांत? प्लूरोडोंट एंड पॉलीफायोडोंट टीथ। अगर आप लोगों ने डाइजेस्टिव सिस्टम का चैप्टर ढंग से, वो लेक्चर ढंग से देखा हो तो आपको ये दोबारा याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। प्लूरोडोंट होते हैं वो दांत जो कि जैसे सपोज जॉ बोन है तो जॉ बोन के साइड्स में अटैच्ड होंगे। वेम्पायर टीथ जैसे होते हैं ना, पूरा जबड़ा तो अंदर रह गया और दांत बाहर से निकले हुए हैं, राइट। वैसे ही कुछ दांत जो होंगे they are laterally attached to jaw bone, right. वहीं पर पॉली मतलब बार बार, फायो मतलब related to the time and dont means teeth. तो अग-, जो समय के साथ बार बार जो दांत आए they are known as polyphyodont teeth. That means जिसके मल्टीपल सेट्स ऑफ टीथ हो, यानी सपोज अगर एक बार दांत गिर भी गए तो उनकी जगह दूसरे दांत ले लेंगे, राइट। तो ऐसा नहीं है कि सभी में प्लूरोडोंट टीथ होते हैं, कुछ ऐसे भी एग्जाम्पल्स हैं जो कि इनसे अलग तरीके के दांत दिखाते थे, जैसे कि मैमल्स में मिलते हैं। मैमल्स के दांत कैसे हैं, हमारे दांत कैसे हैं? हमारे जबड़े में गड्ढे या गर्त या सॉकेट्स बनी हुई है जिनमें दांत फिक्स है, राइट। तो इनमें जो ज्यादातर हैं, जैसे स्नेक्स हुए, उनके पास प्लूरोडोंट टीथ ही हैं। दो जो क्रोकोडाइल है वो मैमल्स जैसे दांत दिखाते हैं। क्रोकोडाइल्स के काफी सारे कैरेक्टर्स मैमल जैसे हैं और इसी बात से पता चलता है कि रेप्टाइल्स से ही मैमल्स का ओरिजिन हुआ था, क्योंकि कनेक्शन होगा ना कहीं ना कहीं अपने पूर्वजों से। So crocodiles have thecodont teeth, and the m-, meaning of this thecodont is teeth placed in a socket, a bony socket, right? इनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो बाहर की ओर एनस में ना खुलकर क्लोएका में खुलेगा। अगर मेरी बातें आप ध्यान से सुनते हो तो मैंने बार-बार बोली है बात कि एनस मिलता है पूरे वर्टिब्रेटा में, एनस मिलेगा केवल और केवल मैमल्स में, या इससे पहले एक बार वो मिला था हमें बोनी फिशेस के अंदर, राइट। सो बाकी सब में cloaca is present. Is that clear? Next, respiratory system, या बेसिकली इनका रेस्पिरेशन कैसे होगा, सिंगल लाइन ही कर लेते हैं। रेस्पिरेशन के लिए अब लैंड पे रहना है, गिल्स तो काम आएँगे नहीं, तो लैंड पे रहने के लिए इनके पास होते हैं लंग्स। अब लंग्स का जब डेवलपमेंट हुआ तो आप बोलोगे कि मैम लंग्स जो है वो ऊपर एक, अ, कैविटी के अंदर है जिसे हम थोरासिक कैविटी बोलेंगे, और नीचे एब्डोमिनल कैविटी। ह्यूमन में ये चीज किसने डिफाइन करी? बीच में एक पर्दा सा लगा हुआ है जो मसल्स का बना हुआ एक फ्लैप है जिसे हम डायफ्राम कहते हैं। यहाँ पर ऐसी कोई क्लियर डिमार्केशन नहीं होती क्योंकि यहाँ पर डायफ्राम नहीं मिलता। डायफ्राम केवल और केवल मैमल्स का ही कैरेक्टर है और साथ ही ये मिलता है क्रोकोडाइल्स में भी, right. So respiration is by lungs, though diaphragm is absent. इसका एक्सेप्शन कौन है? Crocodiles. Is that clear till this part? तो रेप्टाइल्स हैं क्रीपर्स या क्रॉलर्स जो कि पूरे तरीके से लैंड के अकॉर्डिंग अपने आप को अडेप्ट कर गए। बॉडी डिवाइडेड है हेड, नेक, ट्रंक और एक टेल में। ये जो टेल है इन्हें डायरेक्शन चेंज करने में मदद करेगी। टेल के ऊपर एक बोनी पार्ट होता है जिस बोन को अब आप पढ़ते नहीं हो, शेवरॉन बोन कहते हैं इसे। That bone is, uh, that provides tail a mobility, और इस टेल की मोबिलिटी की वजह से ही डायरेक्शन चेंज करने में इन्हें मदद मिलती है। डाइजेस्टिव सिस्टम इनका कंप्लीट है। टर्मिनल माउथ में प्लूरोडोंट टीथ लगे होते हैं जो कि एक बार गिर गए तो दोबारा उनकी जगह रिप्लेसमेंट आ जाएगा, सिवाय क्रोकोडाइल्स के जिनमें थीकोडोंट टीथ है और इनका जो ये डाइजेस्टिव सिस्टम है that opens into cloaca. Respiration के लिए ये लंग्स को यूज करते हैं, पर इनमें डायफ्राम एब्सेंट होता है सिवाय क्रोकोडाइल्स के जिनमें डायफ्राम पाया जाएगा। Noted down till this part. Next is their circulatory system. जो इनका सर्कुलेटरी सिस्टम है वो बना है थ्री चैम्बर्ड हार्ट से। एक्चुअली एनसीईआरटी कहती है थ्री चैम्बर्ड हार्ट, बट वो एनाटॉमिकली थ्री एंड हाफ चैम्बर्ड होता है। कैसे, वो मैं समझा रही हूँ आपको यहाँ पे। They got थ्री चैम्बर्ड हार्ट। एक्चुअली कैसा है ये? यह है थ्री एंड हाफ चैम्बर्ड। इसका मतलब क्या है? यहां जो वेंट्रिकल होता है उसमें भी सेप्टम आ चुका होता है। That means they have got two atria and one ventricle with incomplete septum, right? So इस वजह से थ्री एंड हाफ चैम्बर्ड भी कह सकते हो। Though there is again an exception. That exception is crocodiles. मैंने कहा था क्रोकोडाइल्स में मैमल्स के साथ सिमिलैरिटी मिलेगी। So crocodiles have four chambered heart just like mammals. Is that clear? अब क्योंकि थ्री चैम्बर्ड हार्ट है तो थ्री चैम्बर्ड हार्ट कैसा हुआ? ये हो गए दो एट्रिया, ये रहा वेंट्रिकल, और इस वेंट्रिकल में भी ऐसे पार्शियल डिवीजन है। अब है क्या, इन दोनों वेंट्रिकल से अपने अपने आर्चेस निकलने शुरू हो गए थे यहां पर, जो कि यहां से ब्लड को उठा करके ले जाते थे। पर जो ब्लड यहां पहुंच रहा था इस एट्रिया में, कैसा ब्लड, इस एट्रियम में ब्लड पहुंचा डीऑक्सीजनेटेड, जो कि यहां कहीं आकर के, थोड़ा ऊपर से इसको बनाना चाहिए था मुझे, जो यहां आकर के मिक्स हो गया, right, with the oxygenated blood, जो कि इस साइड वाले एट्रियम में पहुंचा और यहां वेंट्रिकल में पहुंच के ये मिक्सिंग हो गई और दोनों ही ट्रंक्स के अंदर मिक्स्ड ब्लड गया, राइट। तो ये जो हार्ट है हम इसे कह सकते हैं डबल सर्कुलेशन है। हार्ट से, हार्ट में दो बार ब्लड आया ना, on one side there was deoxygenated blood जो कि लंग्स में पंप किया जाना था, था और एक दूसरा जो लंग्स से होता हुआ आया, that was deoxygenated blood which reached here, right. So यहाँ पर डबल सर्कुलेशन है जस्ट लाइक एम्फीबियंस, बट ये इनकम्प्लीट है क्योंकि यहाँ पर मिक्सिंग ऑफ ब्लड हो रही है, right. So we can write incomplete double circulation है। कंप्लीट क्यों नहीं है? क्योंकि मिक्सिंग हो गई ब्लड की, स्पेस नहीं है, सॉरी, लिखते लिखते कई बार गलतियां हो जाती हैं यहाँ पर, because there is mixing of blood present, right. जैसा कि पाइसिस एंड एम्फीबिया में हमने देखा था, देयर वाज साइनस वेनोसस, यानी कुछ ऐसा पार्ट था जो वेन्स की तरह काम कर रहा था, एंड वहां पर ट्रंकस आर्टीरियोसस था जो कि आर्टरी की तरह काम कर रहा था और वेन्स से ब्लड रिसीव कर रहा था। बट क्योंकि यहाँ पर आर्चेस तो स्पेसिफिकली डेवलप हो ही चुके, तो यहाँ पर ट्रंकस आर्टीरियोसस की रिक्वायरमेंट थी ही नहीं, बट यस साइनस वेनोसस अभी भी थे क्योंकि एट्रिया पुअरली डेवलप्ड थे, ढंग से बन नहीं पाए थे, right. So sinus वेनोसस प्रेजेंट, वहीं पर ट्रंकस आर्टीरियोसस यहां नहीं पाया गया, राइट। हेपेटिक पोर्टल सिस्टम सारे वर्टिब्रेट्स की तरह इनमें भी था। वहीं क्योंकि अब ये पानी में नहीं रहते थे, अब ये चल फिर सकते थे, तो इन एनिमल्स तक आते आते जो रीनल पोर्टल सिस्टम था दैट वाज पुअरली डेवलप्ड। वहीं इनकी जो आरबीसीज हैं वो कैसी हैं? Just like any other vertebrate, सिवाय मैमल्स के सब में आरबीसी एक ही जैसी हैं। आरबीसीज हैं ओवल, बायकॉन्वेक्स और न्यूक्लियस के साथ, right. So RBCs oval, biconvex and nucleated. काफी बार बच्चे मुझसे पूछते हैं कि मैम क्या वर्टिब्रेट्स के पास हीमोग्लोबिन था? तो yes, all vertebrates had haemoglobin in their RBCs, और इसी वजह से मैं इसको स्पेसिफिकली कहीं पर भी नहीं बता रही हूँ। तो इनका सबका रेस्पिरेटरी पिगमेंट सारे वर्टिब्रेट्स का was haemoglobin. Is that clear till this part? Please note it down. Next is their excretion. Excretion के लिए सभी excretion and in fact osmoregulation के लिए सभी वर्टिब्रेट्स में पाई जाती है किडनीज। पर किडनीज के अलग-अलग टाइप्स होते हैं। यहां मिलेगी मेटानेफ्रिक किडनीज। जो ये मेटानेफ्रिक किडनीज है ये प्रेजेंट होती है इन ऑल एमनियोट्स, राइट। इस चीज को मैं लास्ट में जब रिप्रोडक्शन पढ़ाऊंगी तो क्लियर करूंगी कि एमनियोट्स एग्जैक्टली होते क्या हैं, ताकि आप पहले भी जब जहां पर किडनीज का डिस्कशन आया वो आपको इजीली क्लियर हो सके, right. So excretion is by metanephric kidneys. Generally जो रेप्टाइल्स हैं वो यूरिकोटेलिक हैं, जैसे कि स्नेक्स हुए, छिपकलियाँ हुई, क्योंकि जहाँ आपने देखा आप तुरंत इन्हें मारने या भगाने की सोचोगे तो बेचारों को छुपा रहना पड़ता है। वहीं पर जो क्रोकोडाइल्स हैं उनके पास इनफ पानी है आसपास, they are all ammonotelic. But अगर जनरल क्वेश्चन आता है और पूछा जाता है कि रेप्टाइल्स में किस नाइट्रोजनस वेस्ट को रिलीज करने की टेंडेंसी होगी, तो उनमें यूरिक एसिड की टेंडेंसी होगी, क्योंकि ज्यादा स्नेक्स एंड लिजार्ड्स हैं इनमें काउंट में, राइट। सो क्योंकि स्नेक्स जो हैं they are releasing solid waste, इनके पास यूरिनरी ब्लैडर नहीं होता। So snakes lack urinary bladder. Is that clear? Next is their skeleton. अब जो स्केलेटन है ये दो तरीके का हो सकता है, एक बाहरी skeleton that means the exoskeleton and one is their endoskeleton. पहले एक्सोस्केलेटन की बात कर लेते हैं। ये पहले एनिमल्स थे जिन्होंने अपने आप को पूरे तरीके से ढाला था बाहर के हार्श एनवायरनमेंट के लिए, धूप के लिए, लैंड के एनवायरनमेंट के लिए, राइट। तो इस वजह से इनका जो एक्सोस्केलेटन था उसने बहुत सारी एडेप्टेशन शो करी, राइट। सो एक्सोस्केलेटन किस चीज से बना था? It was made up of bony scales and scutes. Basically यहाँ पर हड्डियों की प्लेट्स थी जिन्होंने इनकी पूरी बॉडी को ढका हुआ था, राइट। और इनकी स्किन में ग्लैंड्स भी एब्सेंट थी। ये दोनों ही चीजें थी इनकी लैंड एडेप्टेशन। और ये क्या करती थी? To prevent loss of water through the skin surface. ऐसा ना हो कि बॉडी पर धूप पड़ने से ही कहीं सारा पानी गायब हो जाए, तो इसलिए इनकी बॉडी के ऊपर हड्डियों से बने हुए स्केल्स या स्क्यूट्स, बेसिकली स्किन जो थी वो कॉर्निफाइड थी, बहुत सारे, अ, मोटा एक थिक सा इनके ऊपर एक लेयर प्रेजेंट थी। Skin was glandless and it was कॉर्निफाइड, बहुत ही मोटी, अ, बिल्कुल रफ सी स्किन होती है इनके ऊपर, और ऐसा लगता है जैसे स्केल्स जो है वो बहुत ही मोटे हड्डियों से बने हुए हैं। Is that right? Next is their endoskeleton. इनका पूरा एंडोस्केलेटन बना होता है हड्डियों से, right? Next is their nervous system. Locomotion रह गया बीच में, एनीवेज पहले नर्वस सिस्टम पढ़ लेते हैं। पहली बार लैंड के लिए अपने आप को अडेप्ट किया, बता चुकी हूँ जिन्होंने फर्स्ट टाइम लैंड के लिए अडेप्ट किया था उन्हीं में पहली बार आई थी बारह जोड़ी क्रेनियल नर्व्स, राइट। वहीं पर अगर हम बात करें इनके सेंसरी ऑर्गन्स थी कि अगर कि भाई इस किस किस चीज़ से इनको सारी जो सेंसेशंस होती थी एक्सटर्नल, वो इन्हें किस चीज़ से पता चलती थी, तो देखने के लिए इनके पास थी एक जोड़ी आँखें। So they had one pair of eyes. सूंघने के लिए दो नॉस्ट्रल्स, दो छेदों वाला नाक था। So they had dirhinus nose. कुछ के पास तो स्पेशल ऑर्गन था इनकी बक्कल कैविटी में, माउथ में, स्पेशली स्नेक्स में, जिसको बोला जाता है Jacobson's organ in their buccal cavity. मतलब जो बेसिकली इनका माउथ की जो हड्डी है इसकी, अम, जो रूफ वाली बोन है उसके अंदर प्रेजेंट होता है। That was for olfaction, सूंघने की इनकी कैपेबिलिटी बहुत ज्यादा होती है, राइट। वहीं सुनने के लिए इनके पास एम्फीबियंस की तरह ही टिम्पैनम प्रेजेंट है। वहीं स्नेक्स में तो कान होते ही नहीं है, So absent in snakes. बच्चे डाउट लेके आते हैं कि मैम अगर स्नेक्स के कान नहीं होते तो बीन बजने पर वो कैसे नाचते हैं? जब बीन बजाते हैं तो बेसिकली वो उसकी मूवमेंट के साथ में हिल रहे होते हैं। They can not hear the sound. Yes, they can feel the vibrations but they can not hear anything. तो हमने क्या पढ़ा अभी तक? हमने पढ़ा कि जो रेप्टाइल्स हैं उनके पास है एक थ्री चैम्बर्ड हार्ट जिसमें दो एट्रिया और एक पार्शियल, पार्शियली डिवाइड करने वाले सेप्टम से बना हुआ वेंट्रिकल है, यानी वेंट्रिकल पार्शियली दो पार्ट्स में डिवाइडेड है और इससे ट्रंक्स निकलते हैं जिसकी वजह से जो ट्रंकस आर्टीरियोसस या कोनस आर्टीरियोसस है वो इनमें खत्म हो गया। बट यस, साइनस वेनोसस इनके पास प्रेजेंट है। हेपेटिक पोर्टल सिस्टम पाया जाता है, बट रीनल पोर्टल सिस्टम धीरे धीरे करके रिग्रेस करता चला गया, right? RBCs as usual, they had oval, biconvex, nucleated, hemoglobin filled RBCs, just like all the vertebrates. But exception थे इनके क्रोकोडाइल्स, इनकी काफी सिमिलैरिटीज मैमल्स जैसी थी, जैसे उनके पास डायफ्राम भी था जस्ट लाइक मैमल्स, उनके पास थीकोडॉन दांत थे जस्ट लाइक मैमल्स, ऐसे ही उनके पास डायफ्राम प्रेजेंट था जो कि थोरेसिक कैविटी को एब्डोमिनल कैविटी से अलग कर रहा था, जो कि बाकी रेप्टाइल्स में नहीं पाया जाता। जितने भी रेप्टाइल्स हैं ये मेटानेफ्रिक किडनी से एक्सक्रीट करते हैं और यूजुअली यूरिक एसिड का एक्सक्रीशन करते हैं। एक्सोस्केलेटन इनका थिक कॉर्निफाइड है, मोटे हड्डियों से बने हुए कवर्स, प्लेट्स, स्क्यूट्स या स्केल्स इनके पास प्रेजेंट है, जिससे कि बॉडी का कोई पानी का लॉस ना हो पाए। ये इनकी लैंड के लिए अडेप्टेशन थी, राइट? तो सूखने से बॉडी को बचाने के लिए they had thick cornified and glandless skin, right? वहीं पर इनका एंडोस्केलेटन हड्डियों से बना हुआ है, नर्वस सिस्टम बना है बारह जोड़ी क्रेनियल नर्व से, देखने के लिए एक जोड़ी आंख, सूंघने के लिए नाक है एंड सुनने के लिए इनके पास कान के नाम पर टिम्पैनम प्रेजेंट है, ईयर ड्रम प्रेजेंट है। वहीं स्नेक्स के पास एक स्पेशल स्मेलिंग ऑर्गन भी है या ऑल्फैक्टरी ऑर्गन भी है, जिसे नाम दिया जाता है Jacobson's organ, which is present in their buccal cavity. Is that clear till this part? Please note it down.